हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आपके अपने परिवार Maths Masti Official में। तो चलिए सभी को राधे राधे, गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल। तो चलिए आज हम लोग 20 अक्टूबर का करंट अफेयर्स पढ़ने वाले हैं, ठीक है। और बहुत ही शानदार तरीके से एक एक पॉइंट क्लियर करते हुए हम लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक है। और जितने भी साथी अभी करंट अफेयर्स की क्लास नहीं ले रहे हैं वो प्लीज़ कृपया करके करंट की क्लास लीजिए, क्योंकि हर एक एग्जाम में करंट जो होता है वो बहुत अग्रिम विषय होता है और यहीं से मेरिट घटती और बढ़ती है, ठीक है। और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, डेली के डेली जो कि कराए जाते हैं। चलिए बात करते हैं न, आ, पहले क्वेश्चन की। तो पहला क्वेश्चन है स्क्रीन पे। चलिए पहला क्वेश्चन है, 16 अक्टूबर को, 16 अक्टूबर 2020 को किसने घोषणा की कि भारत 2022 तक ट्रांस फैट फ्री हो जाएगा? ट्रांस फैट फ्री हो जाएगा किसने घोषणा की थी? तो स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने। किसने किया था साथियों? डॉक्टर हर्षवर्धन ने, जो कि स्वास्थ्य मंत्री यानी केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हैं, जो कि घोषणा किया था कि 2020 यानी 2022 में ट्रांस फैट फ्री हो जाएगा। कौन? भारत ट्रांस फैट फ्री हो जाएगा। यह लक्ष्य विश्व स्वास्थ्य संगठन के लक्ष्य से एक साल आगे है। कितना साल? एक साल आगे है, जो कि ट्रांस वसा, ट्रांस फैट आंशिक तौर हाइड्रोजनीकरण किए गए वनस्पति तेल, आहार वसा और मार्जिन में पाया जाता है। और बता दें ये सबसे हानिकारक प्रकार के वसा होते हैं, जो कि शरीर पर किसी भी अन्य आहार की तुलना में बहुत अधिक प्रतिकूल प्रभाव डालते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है, किस सरकार ने, किस सरकार ने महिला सशक्तिकरण के लिए मिशन शुरुआत की है? मिशन शक्ति की शुरुआत की है। किस सरकार ने इसे लागू किया है? तो उत्तर प्रदेश सरकार ने लागू किया है। कौन? उत्तर प्रदेश सरकार ने लागू किया गया है। और यहीं पे बात करते हैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी हैं, ठीक है। और इन्हीं के द्वारा महिला सशक्तिकरण मिशन की शुरुआत की गई है। और बता दें उत्तर प्रदेश सरकार ने महिला सशक्तिकरण के लिए मिशन शुरुआत की है और योजना का उद्देश्य सिर्फ राज्य में महिलाओं के खिलाफ अपराध को कम करना है, ठीक है। और बता दें, योजना के अनुसार राज्य में पूरे राज्य में फैले 1535 पुलिस स्टेशनों में महिला शिकायतकर्ताओं के लिए एक अलग कमरा होगा, ठीक है, जहां पे आप महिला से संबंधित कोई भी शिकायत अलग कमरे में शिकायत कर सकते हो। और पहले चरण में इसमें 17 अक्टूबर से 25 अक्टूबर तक जागरूकता कार्यक्रम भी शामिल है। क्या है? जागरूकता कार्यक्रम भी शामिल है। कब से कब? तो 17 से 25 तारीख तक, ठीक है, 17 से 25 तारीख तक जागरूकता कार्यक्रम भी शामिल है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, भारत में जीवन प्रत्याशा, भारत में जीवन प्रत्याशा 1990 में उनसठ पॉइंट सिक्स वर्ष बढ़कर 2019 में, 2019 में और खाली स्थान है और फिर है हो गई है। कितनी हो गई है? तो 70.8 वर्ष हो गई है। कितनी हो गई है साथियों? 70.8 वर्ष हो गई है। हाल ही में एक प्रकाशित रिपोर्ट के लैंसेट चिकित्सा रिपोर्ट के अनुसार भारत की जीवन प्रत्याशा 70.8 से 70.8 से कितनी साथियों? 70.8 वर्ष से भारत में जीवन प्रत्याशा 1990 में 59.6 वर्ष से बढ़कर 2019 में 70.8 वर्ष हो गई है। और बता दें कि केरल में, केरल में जीवन प्रत्याशा बढ़कर 77.3 साल हो गई है, बल्कि उत्तर प्रदेश की जो जीवन प्रत्याशा है वो छाछठ पॉइंट नौ है। रिपोर्ट के अनुसार भारत में मातृ मृत्यु दर में कमी आ रही है। कि किसमें कमी आ रही है? मातृ मृत्यु दर में कमी आ रही है। कहाँ पे? उत्तर प्रदेश में। चलिए बात करते हैं, सॉरी, भारत में मातृ जो दर होता है उसमें कमी आ रही है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आगे स्क्रीन पे है, my town my pride, my town my pride कार्यक्रम किस राज्य में शुरू किया गया है? माई टाउन माई प्राइड कार्यक्रम किस देश में यानी किस राज्य में शुरू किया गया है? तो जम्मू एंड कश्मीर राज्य में इसे शुरू किया गया है। और इसकी जो थीम है कस्बों में सार्वजनिक पहुंच और जमीनी लोकतंत्र को मजबूत करना और दरवाजे पर सेवा का वितरण करना, यही इनकी जो थीम है यही है। और बता दें जम्मू एंड कश्मीर की लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने माई टाउन किसे, किसने माई टाउन माई प्राइड किसने लॉन्च किया है? लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने माई टाउन माई प्राउड नामक एक आंदोलन की घोषणा की है। इसे बैक टू विलेज कार्यक्रम की तर्ज पर शहरी क्षेत्रों में दरवाजे पर शासन प्रदान करने के लिए 19 अक्टूबर से लागू किया गया। कब से किया गया? 19 अक्टूबर से इसे लागू किया गया। इसकी जो थीम रहने वाली है, कस्बों में सार्वजनिक पहुंच और जमीनी लोकतंत्र को मजबूत करना, दरवाजे पर सेवा का वितरण प्रदान करना। ठीक है, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, अंतरराष्ट्रीय भारोत्तोलन, अंतरराष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ आईडब्ल्यूएफ, आईडब्ल्यूएफ के नवनियुक्त अंतरिम अध्यक्ष का नाम बताना है। नवनियुक्त अध्यक्ष का नाम बताना है। तो कौन है? डॉक्टर माइकल ईरानी। कौन है साथियों? डॉक्टर माइकल ईरानी है, जो कि भारोत्तोलन महासंघ आईडब्ल्यूएफ के अध्यक्ष जो कि नए हैं। ठीक है, और बता दें ग्रेट ब्रिटेन जीबीआर के डॉक्टर माइकल ईरानी को अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ में के रूप में अंतरित अंतरिम अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है। किसे नामित किया गया है? डॉक्टर माइकल ईरानी को। ठीक है, और बता दें इन्हें आईडब्ल्यूएफ अध्यक्ष थॉमस अजान के इस्तीफे के बाद नियुक्त किया गया था। ठीक है, इसके पहले की बात करें तो आईडब्ल्यूएफ नवनियुक्त अंतरिम अध्यक्ष कौन थे? तो तमाम तमास आजन। इसके पहले की बात करें तो तमास आजन थे, और अब कौन बन गए हैं? डॉक्टर माइकल ईरानी। अब कौन है? डॉक्टर माइकल ईरानी। और पहले की बात करें तो तमास अजान के इस्तीफे के बाद इन्हें नियुक्त किया गया है किन्हें? डॉक्टर माइकल ईरानी को। और इससे पहले माइकल ईरानी आईडब्ल्यूएफ चिकित्सा समिति के अध्यक्ष के रूप में सेवारत थे। इनका जन्म बॉम्बे में, बॉम्बे के भारत में हुआ था और वे रूमेटोलॉजी में एक प्रमुख चिकित्सक के रूप में थे, जो कि एस फोर्ड हॉस्पिटल, कहाँ पर थे? S Ford hospital NHS trust में कंसल्टर के रूप में प्रयोग यानी काम करते थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों स्क्रीन पे। चलिए, विश्व का बड़ा जिंक, विश्व का बड़ा जिंक स्मेल्टर स्मेल्टर किस राज्य में औद्योगिक क्षेत्र में स्थापित किया जाएगा? किस राज्य में औद्योगिक क्षेत्र में स्थापित किया जाएगा? तो गुजरात राज्य में इसे स्थापित किया जाएगा। और बता दें, विश्व का सबसे बड़ा जिंक स्मेल्टर दक्षिण के औद्योगिक क्षेत्र में स्थापित किया जाएगा। और हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड इस परियोजना में दस हजार करोड़ रुपए का निवेश होगा। और गुजरात सरकार ने राज्य में एक ग्रीनफील्ड जिंक स्मेल्टर स्थापित करने के लिए वेदांत समूह की firm Hindustan zinc limited H W Z L के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर पर हस्ताक्षर किए हैं, जो कि स्मेल्टर में तीन सौ स्मेल्टर में तीन सौ किलोटन प्रतिवर्ष उत्पादन की क्षमता होगी। और बता दें, इसका निर्माण 415 हेक्टेयर क्षेत्र में किया जाता है और यह परियोजना स्थानीय आदिवासी क्षेत्रों में युवाओं को बड़े रोजगार के अवसर भी प्रदान करेगी। तो कहाँ पे? गुजरात पे। ठीक है, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन साथियों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, भारत वैश्विक भूख, भारत वैश्विक भूख सूचांक 2020 में 2020 में 107 107 देशों की सूची में कौन सा स्थान पर है? कौन सा स्थान पर है? कौन भारत कौन से स्थान पर है? कौन सी वैश्विक भूख सूचांक के स्थान पर कौन सा है? भारत कौन से स्थान पर है? तो चौरानबेवें स्थान पर है। कौन? भारत। भारत वैश्विक भूख सूचांक में 2020 में 107 देशों की सूची में चौरानबेवें स्थान पर है, जो कि भारत वैश्विक भूख और सूचांक 2020 में 107 देशों की सूची में चौरानबेवें स्थान पर है। एक रिपोर्ट के अनुसार 27.2 27.2 के स्कोप के साथ श्रेणी में डाल दिया गया है। रिपोर्ट बताती है कि भारत में भूख के गंभीर स्तर हैं, जो कि भारत में जीरो से जीरो से पाँच वर्ष, जीरो से पाँच वर्ष की कुपोषण जो है दर है वो सैंतीस पॉइंट चार है। और बल्कि बाल निर्बलता की बात करें तो सत्रह पॉइंट चार तीन प्रतिशत कुपोषणता है। ठीक है, और बता दें यहीं पे भारत की अल्प पोषण दर की बात करें तो चौदह परसेंट है। ठीक है, कितनी साथियों? चौदह परसेंट है। और बाल मृत्यु की बात करें तो थ्री पॉइंट सेवन परसेंट है। कितनी है? थ्री पॉइंट सेवन परसेंट है। क्या है? बाल मृत्यु। ठीक है, और यह रिपोर्ट वेलंगहर लाइफ और कंसर्न वर्ल्ड वर्ल्ड वाइड द्वारा संयुक्त रूप से तैयार की जाती है। किसके द्वारा? वेल हंगर और लाइफ और कंसर्न वर्ल्ड वाइड के द्वारा ये रिपोर्ट जारी की जाती है। ठीक है, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे साथियों, the battle of the battle of belonging नामक पुस्तक के लेखक कौन है? ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा शशि थरूर। शशि थरूर एक प्रसिद्ध लेखक और राजनीतिक द बैटल ऑफ बिलोंगिंग नामक पुस्तक के लेखक हैं, जो कि यह नवंबर 2020 में रिलीज होगी। कब होगी ये जो पुस्तक है द बैटल ऑफ, ये कब रिलीज होगी? तो 2020 यानी नवंबर में रिलीज होगी। और इन्होंने इस पुस्तक को दुनिया भर में और विशेष रूप से भारत में राष्ट्रवाद के सिद्धांत के विकास पर अभ्यास का वर्णन अपने मैग्नस ऑपस के रूप में किया है। और बता दें पुस्तक को एलेफ बुक कंपनी द्वारा प्रकाशित किया गया है। किस कंपनी द्वारा? एलेफ बुक कंपनी द्वारा प्रकाशित किया जाएगा। ठीक है, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों स्क्रीन पे, विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है? विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है और इसकी थीम क्या रहने वाली है? तो 16 अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है और इसकी जो थीम है 2020 के विषय हैं ग्रो। ठीक है, चलिए बात करते हैं थोड़ा डिटेल में। तो आपके सामने है ये चीज क्या है, ये थीम है। ठीक है, और बात करते हैं थोड़ा डिटेल में। तो विश्व खाद्य दिवस 16 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र के खाद्य और कृषि संगठन द्वारा प्रतिवर्ष मनाया जाता है और 1945, 1945 में संयुक्त राष्ट्र के खाद्य और कृषि संगठन की स्थापना की तारीख पर मनाया जाता है। और यह पूरे विश्व में भूख, खाद्य सुरक्षा, भोजन की कमी प्रति जागरूकता और पुनर्जीवन खाद्य प्रणालियों में से संबंधित होता है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे और लास्ट क्वेश्चन है साथियों, हर घर जल योजना, हर घर जल योजना में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर रहा है? कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर रहा है? ठीक है, काहे पे घर जल योजना एक शुरुआत की गई थी, वो कहाँ से शुरुआत की गई थी? गोवा राज्य से इसे शुरू किया गया था। और बता दें गोवा भारत का पहला हर घर जल राज्य बन गया है। और बता दें इसने ग्रामीण क्षेत्रों में 100%, कितना साथियों, 100% कार्यक्रम घरेलू जन जल का नल कनेक्शन प्रदान किए हैं। इसमें two point three, two point two point थर्टी लाख थर्टी लाख ग्रामीण परिवार भी शामिल हैं। और बता दें, राज्य सरकार की प्रतिबद्धता एवं तेज प्रयासों के कारण समय से पहले राष्ट्रीय स्तर पर 2024 तक निर्धारित इस लक्ष्य को सफलतापूर्वक प्राप्त कर लिया जाएगा। और गोवा राज्य द्वारा जल जीवन मिशन, जल जीवन मिशन से प्राप्त होने वाली सभी लाभों का उपयोग किया गया, जिनका लक्ष्य या जिनका उद्देश्य जीवन की गुणवत्ता में सुधार करना एवं ग्रामीण समुदाय के लिए आसानी से जीवन यापन की सुविधा उपलब्ध कराना। चलिए साथियों, आज की क्लास यहीं तक है। और अभी तक जिन्होंने नए हैं चैनल पे, अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। तो चलेंगे नेक्स्ट मॉर्निंग मिलेंगे, तब तक के लिए tata bye bye, take care, ठीक है। और मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, ठीक है। चलिए, और जय हिंद, जय भारत।